हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। और आप सभी के लिए एक मैं गुड न्यूज़ लेकर आया हूं कि आप सभी को NEXT FAME channel पर tre 4.0 की प्रिपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जाने वाली है, जिसमें आपको जनरल स्टडीज पूरा मिलने वाला है, मैथ्स पूरा मिलेगा, साइंस पूरी मिलेगी आपको। साथ के साथ अगर आप मैथ्स भी है तो मैथ्स भी आपको पूरा मिलेगा, आपका साइंस मेन सब्जेक्ट है तो वो भी आपको पूरा मिलने वाला है, हिंदी है तो हिंदी भी आपको पूरा का पूरा मिलने वाला है। तो गाइज अब आपको रेडी हो जाना है, NEXT FAME channel को ज्वाइन करना है, सब्सक्राइब कर लेना है और फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करने का आनंद उठाना है और तैयारी करनी है। मेरे साथ जुड़िए, मैं हूं राकेश चौहान और आज आपको बताना है कि tre 4.0 की प्रिपरेशन हम कैसे करेंगे, क्या है हमारे पास पेपर का पैटर्न। आप सभी में से मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट होंगे जो tre 3.0 में कुछ नंबर से चूक जाएंगे या निराश होने की फिर गाइस ज़रूरत आपके पास नहीं है, क्योंकि tre 4 आपका दिसंबर महीने में एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाए, क्योंकि अक्टूबर में आपकी Vacancy रिलीज़ कर दी जाएगी। तो यहाँ हम कैसे पढ़ना है, क्या-क्या पढ़ना है, कैसा पेपर होता है, इन सभी के बारे में हम समझने वाले हैं और मैं आपको किस तरीके से प्रिपरेशन कराऊंगा वो समझते हैं। तो फर्स्ट गाइस, पेपर के पैटर्न को हम थोड़ा सा समझ लेते हैं एक बार। पेपर होता है हमारा 120 नंबर का, जिस पे हमारा रिजल्ट बनता है। वहीं 30 नंबर का जो पेपर होता है ये होता है हमारा लैंग्वेज का पेपर। किसका होगा ये? लैंग्वेज का पेपर होगा। और ये होगा हमारा जिसमें जीएस का सेक्शन होगा। जीएस का सेक्शन आपका 40 मार्क्स का होगा और आपका जो सब्जेक्ट का सेक्शन होगा ये आपका 80 मार्क्स का होगा। जीएस 40 का, सब्जेक्ट 80 का और मेरिट बनती है आपकी 120 नंबर पे। और लैंग्वेज आपको करना होता है क्वालिफाई। यहाँ आपको जो लाना होता है 9 मार्क्स लाना ही लाना है। 9 नंबर लाओगे तभी आपका कोई फायदा है, अदरवाइज 9 मार्क्स नहीं है तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं होगा। आप यहाँ पर 120 में से 120 नंबर भी ले आएंगे तो भी आपका कोई बेनिफिट नहीं है 120 मार्क्स का, क्योंकि यहाँ 9 लाना ही लाना है, 30% नंबर लाना ही लाना है इसको क्वालिफाई करने के लिए। तो ये गाइस क्लियर हो गया पेपर का पैटर्न। चाहे आप पीआरटी का पेपर दो, सिक्स टू एट्थ का पेपर दो, नाइन टेंथ का पेपर दो, वहीं इलेवन ट्वेल्थ का पेपर दो, कोई भी पेपर दोगे। देखो पीआरटी की हम बात करें तो पीआरटी में सब्जेक्ट डिफाइंड नहीं होते कि आपको साइंस के ही सारे क्वेश्चन होंगे, मैथ्स के सारे क्वेश्चन, यहाँ पे मिक्स चलता है, साइंस भी होगा, जीके भी होगा, आपका जीएस भी होगा, वहीं करंट अफेयर्स भी होगा, बहुत सारी चीज़ें आपको सब्जेक्ट में भी देखने को मिल जाती है। बट वहीं सिक्स टू एट्थ ऑनवर्ड्स की हम बात करें, सिक्स टू एट्थ में ऐसा नहीं है। अगर आप साइंस से हैं तो साइंस मैथ मिलेगा, एसएसटी से है तो आपको एसएसटी मिलेगा, हिंदी से है तो हिंदी मिलेगा, इंग्लिश से है तो आपको इंग्लिश मिलेगा, उर्दू है तो उर्दू मिलेगा, संस्कृत है संस्कृत मिलता है। तो ये हमारा पेपर का पैटर्न है सब चीज़ों में। अब यहाँ जो क्वेश्चंस आते हैं कि क्वेश्चंस कैसे पूछा जाता है, क्या हमारा पेपर का पैटर्न रहता है, क्वेश्चन कैसे आता है, तो देखो जीएस का जो पेपर है, ये जीएस का पेपर इतना इजी पेपर नहीं आता है। थोड़ा सा हम एक्सप्लोर करेंगे इन सभी पॉइंट्स को। मैं जीएस की बात करूं, जीएस जनरल स्टडीज की मैं बात करूं तो जनरल स्टडीज में आपको यहाँ क्या-क्या मिल जाता है। अगर पीआरटी में है तो आपको रीजनिंग भी मिल जाता है। पीआरटी का पेपर आप दे रहे हैं तो आपको रीजनिंग मिल जाएगा। वहीं आप सिक्स टू एट्थ ऑनवर्ड हैं तो यहाँ आपको मैथ्स तो करना ही पड़ता है, मैथ्स होगा, current affairs, current affairs, reasoning, maths, current affairs, फिर आता है आपके पास साइंस, साइंस भी करना है, उसके बाद जीके, जनरल नॉलेज, ये सभी पार्ट्स आपको पढ़ना है। अब इसके बाद आपको मिलेंगे यहाँ पे 40 में से नंबर। अब इसको थोड़ा और इलेबोरेट करते हैं। रीजनिंग, मैथ्स में मैं बात करूं तो मैथ्स में आपको अर्थमेटिक, अर्थमेटिक और एडवांस दोनों ही पढ़ना है, अर्थमेटिक भी पढ़ना है और एडवांस भी पढ़ना है। वहीं मैं बात करूं साइंस की, तो साइंस में आपको बायोलॉजी, उसके बाद केमिस्ट्री और फिजिक्स, इन सभी टॉपिक्स को आपको कवर करना पड़ेगा। एसएसटी की मैं बात करूं, यानी कि जीके के लिए एसएसटी में जाओगे तो यहां आपको हिस्ट्री है, हिस्ट्री, वही आपको हिस्ट्री के बाद सिविक्स है यानी कि पॉलिटी, उसके बाद हिस्ट्री, सिविक्स, पॉलिटी हो गया, फिर आपको ज्योग्राफी, ये सभी चीजें आपको पढ़नी है। इसके बाद आपके मार्क्स बनते हैं 40 में से। ये आपका मार्क्स स्कोर कराता है 40 का। करंट अफेयर्स भी है, उसको भूलने का नहीं है भाई, करंट अफेयर्स। तो ये यहां से आपके जो मार्क्स बनते हैं वो बनता है 40 का स्कोर। क्लियर हो गया। अब यहां से जब आप 40 मार्क्स का स्कोर करते हो, 40 में से मार्क्स आपके बनते हैं। इसके बाद आता है सब्जेक्ट का खेल, कि सब्जेक्ट में कैसे मार्क्स करें, स्कोर कैसे करें। तो सब्जेक्ट की हम बात करें तो सब्जेक्ट अगर आप सिक्स टू एट्थ का पेपर आपको देना है तो डेफिनेटली आपको सिक्स टू टेन तक के आपको सब्जेक्ट का नॉलेज होना ही चाहिए। सिक्स टू एट्थ ऑनवर्ड सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए। अगर आप नाइन टेंथ का दे रहे हो तो आपको मतलब ये मान लो आप इलेवन ट्वेल्थ तक का नॉलेज चाहिए, और इलेवन ट्वेल्थ का पेपर दे रहे हो तो आपको ग्रेजुएशन लेवल तक आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आपको कैसे क्या-क्या टॉपिक्स आपने पढ़ा है, क्या-क्या वहां से क्वेश्चंस बनते हैं, वो सारी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। तो इसके मुकाबले अगर देखा जाए तो सब्जेक्ट ज़्यादा इजी होता है, सब्जेक्ट में मार्क्स स्कोर करना। तो सब्जेक्ट में मैक्सिमम मार्क्स आपको स्कोर करना होगा, उसके लिए हमें पढ़ना कैसे कैसे है और क्या पढ़ना है ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो ये आपको मैंने पैटर्न समझाया कि ये ये पैटर्न है, इसके अकॉर्डिंग आपका क्या बनता है, मार्क्स कैसे हमें पढ़ना है वो हम थोड़ा सा समझते हैं। अब गाइज मैं थोड़ा बात करूं आपसे कि पढ़ना क्या-क्या है, कैसे पढ़ना है। तो जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका चाहे जीके का हो या सब्जेक्ट का हो, ये एनसीईआरटी बुक और एससीईआरटी बुक, एनसीईआरटी और एससीईआरटी से ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एनसीईआरटी और एससीईआरटी के अलावा थर्ड बुक वो यूज नहीं करती बीपीएससी, इससे ही आपके क्वेश्चंस पूछती है। अब आपको पढ़ना क्या-क्या है, तो देखो जीके जीएस की हम बात करें, एसएसटी की जितनी बुक्स है हमारे पास, एसएसटी की बुक्स आप टेंथ तक, सिक्स टू टेंथ तक की सारी पढ़ डालिए, चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, तीनों आप पढ़ दीजिए। वहीं मैं बात करूं साइंस की, तो आप इसको भी सिक्स टू टेन तक की बुक्स को पढ़ डालिए, बिल्कुल लाइन टू लाइन चार्ट लीजिए, लाइन टू लाइन बिल्कुल घोल के पी जाना है आप। अब जब ये पी जाओगे, इतना इतना कर दोगे दो चीज, उसके बाद एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि नहीं यार अब मैं कर सकता हूं कि यस I can do. यहां से कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। अब जब इतना आप करते हो तो इसके लिए आप किसके एग्जाम के लिए तैयार हो गए, सिक्स टू एट्थ के लिए तैयार हो गए। वहीं आप इलेवन नाइन टू टेंथ के लिए भी आप यहां से तैयार हो जाओगे। इसके लिए तो हंड्रेड परसेंट तैयार हो जाओगे, यहीं से, यहीं से हंड्रेड परसेंट तैयार हो गए। अब नाइन टू टेंथ के लिए भी तैयार हो जाओगे एटी परसेंट। अब बचता है जो ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट में थोड़ा इलेवन ट्वेल्थ का कंसेप्ट पूछता है वो। इलेवन ट्वेल्थ का अगर आप साइंस का पेपर दोगे तो केमिस्ट्री एक क्वेश्चन पूछ लेता है, जिसमें आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूछ लेता है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूछ लेगा, इनऑर्गेनिक पूछ लेगा। ऑर्गेनिक से ज़्यादा क्वेश्चन जनरली हमें देखने को मिलता है, तो ऑर्गेनिक से आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा अगर साइंस में है तो। तो इस तरीके से क्वेश्चन ये पूछ लेता है। अगर आप सिक्स ऑनवर्ड है, जूनियर तक दे रहे हो, तो इतना बहुत है, बहुत है इतना, इतने में ही आपका सिलेक्शन हो जाना है, जितने मैंने आपको बताया क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। अच्छा, अब थोड़ा सा और हम बढ़ते हैं। इलेवन ट्वेल्थ में तो आपको पता है थोड़ा वो बुक है, बाकी एडिशनल मिल जाती है। अब बचती है बात यहाँ पर मैथ्स की। देखो मैथ्स मैक्सिमम कैंडिडेट्स का क्या हो जाता है, वीक हो जाता है। अब मैथ्स जब वीक है तो मैथ्स को अब जैसे आर एस अग्रवाल हो गया या कुछ और हो गया, टेंथ तक की मैथ्स, टेंथ तक की मैथ्स को डेफिनेटली लगा लेना है यार। कंसेप्ट एक बार समझ में आ गए ना, तो कंसेप्ट समझने के बाद आप कोई सा भी क्वेश्चन कर लो, आप कर लोगे। कोई सा क्वेश्चन आपके दे दीजिए, आप कर लोगे। अब सिंपल सी बात है, राम ने रावण को मारा, तो हमें पता है कर्ता ने, कर्ता कारक है इसमें ने है, तो आप कई भी लाइन ले लो, कोई भी हमें लाइन दे देगा। सपोज that Krishna ने कंस को मारा, तो ने आ गया, तो कौन सा कारक हो गया, कर्ता कारक। तो इसी तरीके से कंसेप्ट समझ में आ गए तो आप क्वेश्चंस कर लोगे। अब मैं आपको अपने चैनल पे कंसेप्ट्स देने वाला हूं। कैसे? अब देखो एसएसटी है, साइंस है, ये सभी लिंकिंग सब्जेक्ट होते हैं। लिंक करके पढ़ोगे कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलोगे। अगर आप लिंक करके पढ़ोगे तो कभी भी नहीं भूलोगे, ये बात याद रखना। तो लिंक करके हमें पढ़ना है। जब हम लिंक करके पढ़ेंगे तो हम डेफिनेटली गाइस कुछ भी भूलने वाले नहीं हैं। तो इस तरीके से मैं आप लोगों को अपने चैनल पे पढ़ाने वाला हूं, तैयारी कराने वाला हूं tre 4.0 की। तो ये हमारा कंसेप्ट रहेगा, कैसे पढ़ना है। देखो तो ओपनली पढ़ेंगे यार, हर चीज कंसेप्ट्स को समझेंगे, क्योंकि कंसेप्ट समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। और डेफिनेटली गाइस आप खुद से सेल्फ स्टडी से, self study with our guidance, आप डेफिनेटली, मैं आपको बता रहा हूं, आप 90 प्लस का स्कोर करोगे, आप 90 प्लस स्कोर कर सकते हो और डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और क्योंकि एक मेरा खुद का एक बहुत लंबा एक्सपीरियंस है कि टीचिंग लाइन का भी, एसएससी का भी, रेलवे का, बीपीएससी का भी मैंने भी एग्जाम दिया, तो बहुत सारे एक लंबा एक्सपीरियंस है कि कैसे तैयारी करना है, क्या चीज़ें रह गई, क्या कमी रह जाती है, उन सभी के बारे में मैं आपको बहुत अच्छे से गाइड करूंगा। और डेफिनेटली गाइस आपको सिलेक्शन दिलाऊंगा, आपको सिलेक्शन दिलाऊंगा और डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा भी माय डियर फ्रेंड्स। तो आप सभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आप NEXT FAME चैनल पर आपकी जो क्लासेस हैं अभी वन वीक ऑनवर्ड्स, मीन्स आज 12 है, हार्डली 15-16 से आपकी क्लासेस 15 से स्टार्ट हो जाएंगे आपकी क्लासेस कि कैसे किस टाइम पे कौन सी क्लास देनी है, क्या पढ़ाना है। पहले मैं आपको जो क्लास स्टार्ट कराऊंगा वो साइंस से स्टार्ट कराऊंगा, साइंस के फर्स्ट पोर्शन से स्टार्ट कराऊंगा और साइंस बहुत अच्छे से कराऊंगा आपको गाइस कि एक एक क्वेश्चन, एक एक पॉइंट आपको याद रहे। All the best guys. Channel पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, tre 4 में डेफिनेटली सिलेक्शन लें। Thank you very much.